हंसने मुस्कुराने के बहाने ढूंढिए। समय कितना भी कठिन क्यों न हो, हंसने मुस्कुराने में बिल्कुल भी कमी न कीजिए। हंसने खुश होने के बहाने ढूंढिए, इससे सेहत भी खिलेगी और मन भी प्रसन्न रहेगा। कोरोना संकट के बीच जीवन लगभग थम सा गया है। कोरोना कब ख़त्म होगा, कहीं हम कोरोना से बीमार तो नहीं हो जाएँगे। नौकरी की चिंता, परिवार की चिंता आदि बातों से लोग अंदर ही अंदर घुट रहे हैं और तनाव में आ रहे हैं। इस समय लोग हंसना मुस्कुराना तो लगभग भूल ही गए हैं, जबकि हंसने मुस्कुराने से कठिन समय में आपको ताकत मिलती है और आप उस समय को आसानी से निकाल देते हैं। हंसने मुस्कुराने से आप सेहतमंद भी रहते हैं। मुस्कान को शास्त्रों में कहीं कहीं हवन बताया है। मुस्कान को हवन इसलिए कहा गया है कि जीवन के यज्ञ कुंड में अपनी प्रसन्नता का आहुति दीजिए और आसपास के वातावरण को पॉजिटिव करिए, क्योंकि संघर्ष के दौर में तनाव, उदासी व चिड़चिड़ापन नुकसान पहुंचाएगा। श्री राम रावण युद्ध में वानर रावण का यज्ञ ध्वस्त कर चुके थे। रावण फिर से युद्ध मैदान में पहुँच गया। तब देवताओं ने राम जी से कहा, इस दुष्ट को और न खिलाते हुए अब इसे मार दीजिए। देवताओं की बात सुनकर श्री राम मुस्कुराए और फिर अपने बाण तैयार किए। एक तरफ युद्ध खड़ा है, हिंसा हो रही है, दूसरी ओर राम जी मुस्कुरा रहे हैं। राम संदेश देना चाहते हैं कि रावण से युद्ध करते हुए मैं किसी प्रकार के तनाव और दबाव में नहीं हूँ। बड़े काम आंतरिक प्रसन्नता के साथ किए जाने चाहिए और मुस्कान उसका झोंका है। रावण नई नई शक्लों में इन दिनों हमारे आसपास है। आप कितने ही परेशान हों, प्रसन्नता मत छोड़िएगा। उस प्रसन्नता को प्रेरणा देने के लिए मुस्कान है। जीवन में आती है सकारात्मकता। मुस्कान का अपना अलग ही जादू होता है। यह हमारे व्यक्तित्व को एक अलग पहचान देता है। एक हल्की सी मुस्कुराहट में गजब की ताकत होती है। यह जहाँ माहौल को खुशनुमा बनाए रखती है, वहीं एक अच्छी मुस्कुराहट के साथ की गई बात सामने वाले व्यक्ति पर अच्छा प्रभाव डालती हैं। खुलकर हंसने से कई बार छिपी भावनाएँ भी व्यक्त की जा सकती हैं। मुस्कुराते हुए काम करने से मुश्किल से मुश्किल टास्क को पूरा किया जा सकता है। ज़िंदगी को अलग तरीके से और खुश रहकर जीने का जज्बा आता है। सेहत को मिलती है ऊर्जा। हंसने से इम्यून सिस्टम भी सही रहता है, क्योंकि इससे ज़्यादा मात्रा में वाइट ब्लड सेल्स बनते हैं, जो अनेक प्रकार की बीमारियों से लड़ने में सहायक होते हैं। रिसर्च में भी इस बात को माना गया है कि खुलकर हंसने वाले लोगों से बीमारियाँ कोसों दूर रहती हैं। हंसने से बॉडी में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन पहुँचती है। इससे फेफड़ों से लेकर मसल्स और सेल अच्छे तरीके से काम करते हैं। हंसने।